तो दोस्तों यहाँ पर बन रहा है एक सत्तर हजार डॉलर्स का पिज्जा। इस वीडियो में हम खाने वाले हैं एक सत्तर हजार डॉलर्स का पिज्जा। ओह my gosh, दो हजार डॉलर्स का स्टेक।
ये तो कमाल का लग रहा है सच में।
ओह my gosh,
ये लाजवाब है।
पांच हजार डॉलर्स का टाको।
पता है, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे समुद्र मेरे मुंह के अंदर आ गया।
सही कहा। लेकिन पहले हम शुरू करेंगे एक डॉलर वाले पिज्जा से और फिर आगे बढ़ेंगे। ये है एक डॉलर वाला पिज्जा और ये है दो डॉलर्स वाला हॉट डॉग। ये एक आठ डॉलर वाला बर्गर। ये मैकडॉनल्ड से बेहतर है। ये हैं सोलह डॉलर्स वाले विंग्स। कैसे लगे? हैं? आगे हैं चौसठ डॉलर वाले गोल्डन विंग्स। वाव, ये आए हमारे गोल्डन विंग्स। क्या इन्हें हमेशा ऐसे ही सर्व करते हो? ये मुझे दोगे?
हाँ, ये लो।
ये लो चैंडलर।
शुक्रिया।
वाह, क्रिस बीमार है इसलिए वो हमारे साथ ऑनलाइन है।
ये हमारे फेवरेट विंग्स है चौबीस कैरेट गोल्ड के साथ।
बहुत बढ़िया। मुझे बस मुझे बस इसे खाना है।
ए, मुझे मत भूल जाना।
तुम इंतजार करो। ओह my gosh,
इसका टेस्ट वाकई बहुत अच्छा है।
मुझे तुम दोनों से नफरत है।
और अब ये है एक सौ पच्चीस डॉलर का मिल्क शेक।
मुझे पूरे दिन इसी का इंतजार था।
ये है हमारा लक्स मिल्क शेक। ये है Tahitian vanilla ice cream, तेईस कैरेट एडिबल गोल्ड और डोंकी कैरामल सॉस भी छिड़का।
सब एक साथ पियेंगे तो अजीब लगेगा, इसलिए पहले मैं पी लेता हूँ।
और मैं तुम्हें पीते हुए ताकता हूँ।
ओह my goodness, बहुत ही बढ़िया टेस्ट है।
हाँ, ये तो मर गया।
ओह my gosh, ये बहुत बढ़िया है। समझ नहीं आ रहा क्या कहूँ। इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब है।
हाँ, तुमने बिल्कुल सही कहा, ये आइसक्रीम जैसा ही है पर उससे दस गुना बेहतर। अब आगे जो डिश है वो है दो सौ पचास डॉलर वाली ग्रिल चीज।
वैसे हमेशा खाना पसंद
पता नहीं ये मुमकिन भी कैसे है, वो इतना महंगा कैसे है। देखते।
ओह,
मैं इसे ले आया।
ठीक है, तो ये ग्रिल चीज है दो सौ पचास डॉलर का।
हाँ।
मुझे और बताओ।
इसका ब्रेड फ्रेंच पुलमैन लोफ का है, खाचो कवालो पोडोलिको चीज है और तेईस कैरेट एडिबल गोल्ड है।
ठीक है, इतना काफी है। दो सौ पचास डॉलर्स वाला ग्रिल्ड चीज। नहीं डूड, बहुत बढ़िया टेस्ट है।
हाँ, ये बहुत ही बढ़िया है।
हाँ मैं जानता हूँ, मैं बस इसे खाना चाहता हूँ।
ठीक है।
ओह my God, इसका टेस्ट भी बढ़िया होगा।
ये डेकोरेशन के लिए है। एक मिनट, डेविड डॉब्रिक का मैसेज आया है, उसे भी बुलाने पिज्जा खाने के लिए। क्या कहते हो?
हाँ
हाँ, तुम लोग बात करते रहो।
नहीं रुको, खाना बंद करो। अब आपके होश उड़ाने का वक्त है। आगे जो डिशेज आने वाली हैं वो बहुत ही कमाल की और महंगी होंगी। तैयार हो जाइए। अब हम खाने वाले हैं एक गोल्डन ऑपुलेंस।
क्या?
मुझे भी नहीं पता, लेकर आओ उसे। ओह वाह।
हम पहले इसमें तीन स्कूप टेशियन वेनिला आइसक्रीम को तेईस कैरेट गोल्ड में लपेट कर डालते हैं और ये चॉकलेट सॉस दुनिया के सबसे रेयर चॉकलेट से बना है।
पहले तुम ट्राई करना चाहोगे क्या?
क्यों नहीं, बिल्कुल।
मैं ट्राई करता हूँ।
मदद करो। ओ वाह,
अब जरा रुक जाओ रुक जाओ, अब हमारी बारी है। थाउजेंड डॉलर संडे। ये बढ़िया है, बहुत ही अच्छा है।
हाँ।
पर मैं सच कहूँ तो मुझे ये मिल्क शेक ज्यादा पसंद आया।
सच में?
मेरे ख्याल से ये दोनों ही बहुत अच्छे हैं।
एक मिनट, देखते हैं डेविड डॉब्रिक का रिप्लाई आया या नहीं। चलो उसे कॉल करते हैं। तो तुम सत्तर हजार डॉलर्स का पिज्जा खाना पसंद करोगे?
हाँ हाँ, मुझे बहुत मजा आएगा। मुझे लगा तुम झूठ बोल रहे हो, इतना महंगा पिज्जा खाने की जरूरत नहीं है, लेकिन तुमने बुलाया तो मैं आ जाऊंगा। तो
हाँ, पर जब तक तुम यहाँ रुकने वाले हो तब तक मुझे नहीं लगता कि वो तैयार होगा।
जब तुम स्टेक खाने जाओगे तब तो मैं आ ही जाऊंगा।
ठीक है ठीक है, बाय।
ठीक है, मैं बताता हूँ।
अगली जगह जाने के लिए तैयार हो?
नहीं।
क्यों?
शायद मैं डिस्ट्रैक्ट हो चुका हूँ।
तो अगली जगह पर आ गए हैं हम और इस बार हमारे साथ चैंडलर भी हैं। आप तो जानते ही हैं, ये कभी वीडियो में नहीं होता। डेविड
मैं डेविड हूँ, ये नैटली, ये जेसन।
तो इस बार हम क्या खा रहे हैं?
स्टेक।
<laughs>
दो हजार डॉलर्स वाली स्टेक।
ये लो आ गया। ओह वाओ, मुझे ये बहुत अच्छा लग रहा है।
okay.
मुझे लगा इस पर वो गोल्ड वगैरह होगा, बट ऐसा कुछ नहीं है। ये अच्छा
सच कहूं तो मुझे भी लगा था, अजीब लग रहा है कि हम बाद में सत्तर हजार डॉलर्स का पिज्जा खाने वाले हैं, तभी एक्साइटमेंट नहीं हो रही। चाहे स्टेक दो हजार की क्यों ना हो, समझ रहे हो ना?
ये बहुत लाइट है, जैसे कि फोर्थ जुलाई। बहुत ही बढ़िया, मुझे यकीन है ये आपको बहुत पसंद आएगा।
अब बस देखते जाओ। क्या आपके पास कोई ए वन स्टेक सॉस है?
रुकिए।
<laughs> देखा, मैंने कहा था ना।
ओह my gosh, ये तो मक्खन की तरह कट रहा है।
वो
हाँ? कुछ गलत बोल दिया क्या? मतलब ये बहुत ही सॉफ्ट है।
हाँ, ये वाकई बहुत बढ़िया है।
यो मुझे लगा था इसका टेस्ट इतना अच्छा नहीं होगा, लेकिन ये बहुत ही कमाल का है।
वाओ,
हाँ, ये तो बहुत अच्छा
मिस्टर बीस्ट।
हाँ, मिस्टर बीस्ट।
मुझे
मिस्टर बीस्ट, ये बहुत ही अच्छा है।
मुझे जिमी कहो आप।
ये स्टेक की तरह नहीं लग रहा है, ये कुछ और ही लग रहा है।
हाँ,
क्या तुम्हें ये फ्ले मिनियन से अच्छा लगता है?
इसे फ्ले मिनियन के साथ कंपेयर नहीं कर सकते, बेकन जैसा है।
हम videos में कभी गालियां नहीं देते, पर वो मौका मैं आपको दे रहा हूँ।
Hey.
बहुत बुरी, उसे बीप कर दो। तो यहाँ सबने ये स्टेक खाई है और अब हम इसे रेट करेंगे। चलो बताओ।
Ten on ten.
Oh come on,
मेरा आइडिया चुरा लिया।
मैं इसे दूंगी नौ या साढ़े आठ।
ये कितनी डर गई। हाँ, मैं इसे दूंगा दस में से नौ।
बढ़िया।
और ये तो काफी अच्छा है।
मुझे ये उतनी पसंद नहीं आई, सो मैं दस में से पाँच दूंगा। चंडला, तुम ही बचो।
दस में से दस, ये बढ़िया थी।
तो अब डेविड को जाना है और ये वो पिज्जा नहीं खा पाएगा। तो अगर तुम्हें एक स्लाइस भेजता हूँ उस सत्तर हजार डॉलर्स वाले पिज्जा की, तो वो आठ हजार की स्लाइस होगी। तो क्या तुम उसकी एक बाइट लोगे?
हाँ बिल्कुल। जब तुमने कहा कि तुम वो पिज्जा खाने जा रहे हो तो मैंने सोचा कि आ, मुझे वो पिज्जा खाना ही है। तो हाँ, क्या तुम किसी ऐसे को भेज सकते हो जिसके हाथ में एक ब्रीफकेस बंधा हो और उस ब्रीफकेस के अंदर वो पिज्जा होना चाहिए?
हथकड़ी, ठीक है। और क्या?
और वो मेरे घर के सामने आकर बस उसे खोल दे।
हम आ गए हैं अगली जगह पर और डेविड को शूट करने के लिए कहीं जाना पड़ा। खैर कोई बात नहीं। तो लीजिए, क्रिस आ गया है। किडनी स्टोन ठीक हुआ?
नहीं, अब तक तो नहीं हुआ। जरा मीट तो देखो।
बढ़िया।
तो ये किस तरह का मीट है?
तो ये है एक हेरिटेज पोक। तो ये है old spot pork North Carolina से।
ये दालचीनी जैसा लग रहा है।
बहुत कुछ हो रहा है, वाह क्या बात है।
मैंने लजीज सॉस बनाया है, वो भी छब्बीस साल पुरानी स्कॉच से।
क्या?
ये बहुत ही लाजवाब लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि मैं इसके स्वाद में खो जाने वाला हूँ। तो तुम्हें तीन हजार डॉलर्स वाला पोक कैसा लगा?
चार हजार जैसा लगा।
चार हजार, ठीक है। चलो मेरी बारी।
ओह my God,
ये एक बहुत बड़ा पीस है, इसमें बहुत ज्यादा फैट है। अच्छा नहीं होगा क्या? बताओ कैसा है?
सच कहूं तो ये बढ़िया है। मुझे बस पोक इतना पसंद नहीं है।
बताने के लिए शुक्रिया।
तो तुम मेरे जैसे बिल्कुल भी नहीं हो।
ओह वाह, ये बहुत बढ़िया है।
तीन हजार डॉलर्स, क्या लगता है?
मुझे काफी पसंद आया, मतलब ये थोड़ा सा अलग है।
तुम्हें क्या लगता है?
मुझे पोक और हैम बहुत पसंद आया, पर ये बाकी की चीजें कुछ सही नहीं लगी।
मुझे सच में ये इतना पसंद नहीं आया, मैं झूठ नहीं कहूंगा। आगे आने वाली डिश चार हजार डॉलर्स की है और वो क्या ये गोल्डन टोमाहॉक?
नहीं, नॉर्मल टोमाहॉक है।
ठीक है, उसे यहाँ ले आओ।
ठीक है।
हर खाने की चीज गोल्डन हो ये जरूरी नहीं है।
तो ये है कोपी लुआक कॉफी, एक ऐसी कॉफी जिसे चट्टानों में रहने वाली लोमड़ियां खाती हैं, फिर बाद में ये प्रोसेस होकर बाहर आती है।
जरा प्रोसेस्ड का मतलब बताना।
इसका मतलब है कि उसकी बॉडी से होकर आई है।
मतलब उसका
<laughs>
ओके क्रिस, ये है एक चार हजार डॉलर वाली डिश।
मुझे मीट पसंद है तो मैं शुरुआत मीट से ही करूंगा।
खाओ इसे।
ओह
बहुत बढ़िया।
सच में? ठीक है।
ये एक ओल्ड फैशन टेस्ट है।
सच में कमाल की है।
ये एक ऐसी चीज का फैंसी वर्जन है जो कि सबको पसंद आता है।
हम नहीं चाहते कि ये खाना वेस्ट हो जाए, ये बहुत ही महंगा खाना है। ये है यहाँ पर पूरा स्टाफ। तो ये लो गाइस, ये तुम्हारा हुआ।
एंजॉय करो।
आप सबको बता दूं, जब हमने ये वीडियो शूट किया हमने एक्स्ट्रा खाने को इसे बनाने वालों को और यहाँ के कस्टमर्स को देने की कोशिश की थी। हमारी कोशिश थी जरा भी खाना वेस्ट ना हो। ठीक है, हम आए हैं अगले रेस्टोरेंट में। अब आगे है पांच हजार डॉलर्स वाला टाको।
I love tacos.
ये मजाक नहीं है, हम सच में देंगे पांच हजार, पांच बैंड्स, वो भी टाकोस के लिए। ये हर एक टाको हजार डॉलर्स का है। आखिर ये इतने महंगे क्यों?
तो इसमें है पुराने इंग्रेडिएंट्स, the tuna, caviar है और शेल स्क्विड इंक से बना है।
स्क्विड इंक? क्या बात कर रहे हो?
हाँ।
क्या ये हालापीनियो है?
हाँ।
ये बहुत ही ग्रैंड है।
मैंने कैवियार कभी नहीं खाया, मैं थोड़ा सा नर्वस हो रहा हूँ।
मैंने कल ही इसे खाया था।
तो कैसा था?
ये बहुत ही नमकीन है।
मुझे नमकीन पसंद है।
तुम्हें ये पसंद आएगा।
तो चलो इसे खाते हैं फिर। चक्कर देखो, जिंदगी एक ही बार मिलती है। कैसा लगा?
हाँ।
हम्म, बहुत बढ़िया।
ठीक है, मैं ट्राई करता हूँ। हम्म,
उतना अच्छा भी नहीं था।
हाँ पता है, उसे पसंद नहीं आएगा।
ये तो बहुत ही नमकीन है। पता है, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे समुद्र मेरे मुंह के अंदर आ गया।
सही कह रहे हो। शायद खाना जितना महंगा होता जाता है उतना ही ज्यादा फ्लेवर्स का आपके मुंह में धमाका सा होता जाता है। चलो बाइट लो, जल्दी करो। तो इस टाको से अपना रेंट चुका सकते हो।
ये क्या है?
<laughs> इसे ये जरा भी पसंद नहीं आया।
अरे नहीं, नहीं।
अरे ऐसा मत कहो।
अरे नहीं, नहीं।
ओ,
<laughs> क्या हो गया?
अरे देखो, इसके वाला समुद्र तो मुंह से बाहर आ गया।
मैं फिश नहीं खाता।
मुझे पसंद आया।
अब नेक्स्ट क्या है?
तो ये रही हमारी दूसरी डिश।
वाह, ये चॉकलेट केक जैसा लग रहा है।
ये छह हजार की है।
हाँ, चॉकलेट केक जैसा ही लग रहा है।
इसमें एक बहुत ही अच्छा लेयर है उस सॉस का।
अब याद रखिए, ये वो आखिरी डिश है जो हम सत्तर हजार वाले पिज्जा से पहले खाने वाले हैं।
पता नहीं मैं इसे खा पाऊंगा या नहीं।
इसे कहते हैं ब्लैक वैग्यू रिब्स और ये बहुत ही महंगा है क्योंकि हम इसे पूरे दो दिन के लिए मैरिनेट करते हैं और धीरे धीरे लगभग आठ से बारह घंटे इसे पकाते हैं।
मैं सोच रहा हूँ कि इसे मैं खाऊंगा।
ठीक है, अरे मजाक कर रहा हूँ, जल्दी से मुझे खिलाओ, मेरे मुंह में डालो जल्दी।
बढ़िया रहेगा।
हाँ मैं मैं ओ, वो एक बटर नाइफ है।
ओह my gosh, चलो हो जाए। मतलब कुछ खास नहीं है।
मैंने पहले ही तय कर लिया ये मुझे पसंद नहीं है।
ये बड़ा ही अजीब है। मैंने आज तक अपनी जिंदगी में जो भी खाया है ये उन सब का फैंसी वर्जन लग रहा है। तो ठीक है।
तुम कहना क्या चाह रहे हो?
पेट तो मेरा भरा हुआ है।
यकीन नहीं होता इस पर छह हजार का।
हाँ बिल्कुल।
तो ये देखिए छह हजार, पाँच हजार और ये सभी टैक्सेस को मिलाकर अब इन्हें टिप भी देनी होगी। तो वीडियो में इस पॉइंट तक आते आते मुझे ये समझ आया कि ज्यादा महंगा खाना इतना टेस्टी भी नहीं होता है। मैं सत्तर हजार वाले पिज्जा के लिए तैयार हूँ, तुम हो?
Clip change.
सच कहूं तो वो तीन हजार डॉलर्स वाला पोक, पांच हजार डॉलर्स वाला टाको और छह हजार डॉलर्स वाली शॉर्ट रिब जितने सोचे थे उतने टेस्टी नहीं लगे। लेकिन अब आगे है सत्तर हजार डॉलर्स वाला गोल्डन पिज्जा। ये पिज्जा एक प्राइवेट शेफ ने बनाया है जो आमतौर पर अरबपतियों के लिए काम करते हैं।
मैं कोई अरबपति नहीं हूँ यार।
वाह, वो क्या होता है?
क्योंकि सत्तर हजार डॉलर्स वाले पिज्जा और कौन खरीद सकता है। चलो चलते हैं। ये हम तीनों की जिंदगी की सबसे महंगी डिश होने वाली है। जानता हूँ मैं ये खरीद सकता था, ये भी, ये भी और ये भी, ये भी, ये भी, लेकिन नहीं खरीदा। मैंने खरीदा पिज्जा। अब और आगे जाने से पहले शायद हमें अपने ये कपड़े बदल लेने चाहिए। चलो चेंज करके आते हैं। ठीक है बॉयज, अच्छी बात है कि हमने कपड़े बदल लिए।
वो भी बहुत जल्दी।
हम खाएंगे सत्तर हजार डॉलर्स वाला गोल्डन पिज्जा।
बहुत बढ़िया, लगभग तैयार है।
सच में? ठीक है।
हमने इस क्रस्ट को गोल्ड फॉइल से कवर कर लिया है। अब हम इस पिज्जा पर सॉस डालेंगे जो लगभग दस साल पुराना है, पार्मेजान बेशामेल।
बिल्कुल।
और हमने इस जापानीज बीफ को दस हजार डॉलर्स के ग्रेप जूस से पूरी रात मैरिनेट किया है। और हडसन वैली फोग्रास जिसे हमने सोक किया है छह हजार डॉलर्स के एप्पल जूस में। ये बहुत ही उम्दा है, आपको समझ में आ रहा है? ये लीजिए। रुकिए रुकिए, अभी खत्म नहीं हुआ है। इसके ऊपर कुछ और चीजें डालेंगे, जैसे कि ये व्हाइट ट्रफल जिसे मैंने इटली से मंगवाया है।
ओ, इटली से
लाया गया है।
और ये रहा चार हजार डॉलर्स का पिज्जा ट्रफल, वो भी इंपोर्टेड।
वाह।
और ये रहा खूबसूरत एल्बियानो कैवियार। और ये है एल्मेस ओसेत्रा जो बहुत ही रेयर है। और ये कैवियार है पूरे सोलह हजार डॉलर्स की।
ये, ये टिन सोलह हजार डॉलर का
ये रहा। और अब हम इस पिज्जा क्रस्ट पर डालने वाले हैं गोल्ड फ्लेक्स, और इसे डालते ही ये डिश लगभग तैयार हो जाएगी।
हमें बस दुनिया का सबसे महंगा पिज्जा चाहिए था, जैसे कि बिल्कुल एक गिनीज का रिकॉर्ड, सबसे महंगा पिज्जा, और जिसे हम अभी खाने वाले हैं।
और आखिर में हम इस पर डालेंगे कुछ चुटकियां सी सॉल्ट की।
ओह, जरा देखो तो इसे, कितना कमाल का लग रहा है ना।
डिश तैयार है।
चलो अब शुरू करते हैं।
भाई,
ओ बॉय, इसे काटते हुए आपको कैसा लग रहा है?
बहुत ही अच्छा लग रहा है, सत्तर हजार डॉलर्स का पिज्जा कट करते हुए।
वाओ। ठीक है क्रिस, चलो पहले तुम इसे टेस्ट करो। ये स्लाइस चार हजार चार सौ डॉलर्स की है, पता है? बहुत।
इसमें चीज तो कमाल का है सच में, बाकी सब भी काफी अच्छा है, लेकिन चीज के टेस्ट से ऊपर कुछ भी नहीं है। कमाल
इसका क्रस्ट गोल्ड से बना है।
अब खा भी लो।
ओह my God,
ये सच में लाजवाब है ना?
ये बहुत ही कमाल का है। मैं झूठी तारीफ नहीं कर रहा हूँ, मुझे सच में बहुत पसंद आया।
ओह हाँ, ये चीज तो कमाल का है।
मुझे लग रहा था इसका टेस्ट बकवास होगा, लेकिन ये तो सच में बहुत बढ़िया है।
मैं आज सच में बहुत खुश हूँ। ये पक्का मेरी जिंदगी का सबसे यादगार लम्हा है। यादगार, शानदार, जबरदस्त।
ऐसा पिज्जा मैंने आज तक नहीं खाया।
क्या मैं इस आधे पिज्जा को वापस करके आधे पैसे वापस पा सकता हूँ?
ओह, क्या बात कर रहे हो, बिल्कुल नहीं।
<laughs> Thank you. Oh my gosh, छिहत्तर हजार डॉलर्स, वो भी एक पिज्जा के लिए।
मेरी दो कार्स की कीमत है ये।
वाह। वैसे हमने ऐसा किया क्यों?
पिज्जा और एक्सपीरियंस दोनों ही कमाल के थे।
अब मैं कुछ अच्छा करना चाहता हूँ। दस हजार हम कहाँ डोनेट करेंगे?
उन्हें डोनेट करेंगे किसी फूड बैंक या फूड शेल्टर में।
हम एक फूड बैंक में दस हजार डॉलर्स का डोनेशन करेंगे जिससे पैसे बर्बाद ना हो। <laughs> चलो बीस हजार डॉलर्स डोनेट करते तो शायद हमने आज खाने पर एक लाख डॉलर्स खर्च किए और उसकी सजा के तौर पर फूड बैंक को हमने बीस हजार डॉलर्स डोनेट भी किए हैं।
हैं। हाँ, अच्छी बात है।
सब्सक्राइब करोगे तो अच्छा लगेगा।
हाँ प्लीज मदद करिए।
मर्च भी लाओ, बिल मैं भरता हूँ।
बिल तुम दोगे?
हाँ क्यों नहीं दे सकता, मतलब कि कार्ड तो चलेगा नहीं और फिर मैं वहां से भाग जाऊंगा, पर कोई बात नहीं, ये लो और काउंटर पर बिल भरता हूँ।
ये ये तुम्हारा ड्राइविंग लाइसेंस है।
आ, मुझे अब चलना चाहिए।
खैर अब मैं।